हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक और फैंटेसी प्रीव्यू में। मुकाबला यहाँ पे जेएसके बनाम MICT एंड ये मुकाबला खेला जाएगा at the Wanderers in Johannesburg. अब इस मुकाबले में याद रखिए कि थोड़े से रेन के चांसेस हैं, सो ऑब्वियसली हमको वो हिसाब से संभाल के खेलना पड़ेगा। एंड ऑब्वियसली पहले राउंड में हमने देखा है कि बहुत सारे रैंडम बॉलर्स ने आगे विकेट्स ले लिए, नॉट लाइक बॉलर्स नहीं है वो, बट क्योंकि हम उन्हें सिक्स सेवन्थ ऑप्शन कंसिडर करते हैं, थोड़े से रिस्की हो गए हैं गेम्स, तो संभाल के इन्वेस्ट करिए and let's get straight to the JSK versus MICT at Johannesburg. Win prediction is towards JSK. I think थोड़ी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है उनकी and MICT without Rashid is looking weak. हमारे वही टाइप के लीग्स जैसे मैंने आपको टेलीग्राम पे कहा था कल की ज्यादा मिनी जीएल्स खेलेंगे हम अब, एटलीस्ट टिल वो पहला राउंड एंड पहला सब वेन्यूज एंड टीम्स कवर हो जाए, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। And giveaway don't forget to join on MyMaster11 app का लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। Remember to join us at the rate Fantasy Cric Pro on Twitter and Telegram. Telegram का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। And like always like, comment, share and subscribe अगर ये कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो। तो ये हुई आज की बात। एंड जैसे मैंने कहा माई मास्टर 11 पे 50k का गिव अवे चल रहा है for every South Africa T20 game and no TDS and no GST on Exchange22. वहां पे एक नो लॉस लीग भी चल रहा है, उसकी सारी डिटेल्स ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ टेलीग्राम, तो सब डिटेल्स आपको वहीं पे मिल जाएंगी। Weather is expected to interrupt this game, sadly वापस हो सकता है कि हमें एक पूरा मुकाबला यहाँ पे ना मिले, तो उस बात का ध्यान रखिएगा एंड टीम वही हिसाब से बनाइएगा। अब यहाँ पे जनरली एक बैटिंग पैराडाइज है, एक ग्राउंड सिक्स हिटिंग के लिए जाना जाता है एंड बाउंस यहाँ पे अच्छा है, तो off the back foot players अच्छा खेल लेते हैं जो भी यहाँ पे ऑफ द बैक फुट खेलना पसंद करें। एंड इंटरेस्टिंगली एक बात जो है, वाइल पेसर्स के लिए यहाँ पे बाउंस अच्छा रहता है, स्पिनर्स के लिए इंटरेस्टिंगली उतना ही लो रहता है। So maybe when you take the pace of the ball यहाँ पे कुछ वेरिएबल बाउंस हो सकता है, उस बात का ध्यान रखिएगा। एंड ये आप देख सकते हो ग्राउंड डायमेंशंस काफी शॉर्ट है, 58 एंड 65 मीटर्स, एंड सीधी भी जो बाउंड्रीज है एक साइड सिर्फ 59 एंड 60 मीटर्स। ये मैं जो वेरिएबल बाउंस की बात कर रहा था, हमने जो थर्ड टी ट्वेंटी देखा था इंडिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच, ये जो बॉल है पैर के पास में बाउंस हो रही थी। सो इस बात का ध्यान रखिए कि spin specially in the second innings और भी यहाँ पे लीथल हो जाएगा। एज ये स्पिन हमने देखा towards the back end of India's first innings and then totally in the South African innings. Expected playing 11 की बात की जाए तो अगेन सिमिलर 11 here जो हमने पहले एक्सपेक्ट किए थे। जेएसके ऑब्वियसली अब तक एक गेम नहीं खेला है एंड फॉर MICT मैं खाली ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर जॉर्ज लिंडा फिट है तो वो थॉमस कबीर के जगह वापस आ जाएंगे। तो अब चलते हैं हमारे इंडिविजुअल प्लेयर कार्ड्स की तरफ। We start with JSK.
Opening batter Faf du Plessis एक बहुत ही अच्छे बैटर है विथ मल्टीपल गियर्स। अब इनका जो पास्ट रिकॉर्ड है वो एक कंसर्न रहा है वर्सेस MICT, 2 मैचेस में सिर्फ 8 रन एंड एट वॉन्डरर्स इनके नंबर्स अच्छे हैं, 20 मैचेस में 760 run, 47 average and 150 strike rate. तो अगर ये कहा जाए कि अपफ्रंट कुछ मूवमेंट है तो वो एक ट्रिकी पार्ट रह सकता है। Matchups भी इनके कुछ खास नहीं है, बट अगर वो सेट इन कर जाते हैं ऑन अ गुड बैटिंग ट्रैक, आप देख सकते हो कि वेन्यू रिकॉर्ड इनका काफी अच्छा है। तो अभी के लिए एक थोड़े से 50-50 पिक बन जाते हैं वो हिसाब से। इनफैक्ट ये गेम में बहुत सारे बैटर्स इसी कॉलम में आएंगे कि आप उन्हें पिक करें या ना करें, क्योंकि some things are not working in their favour. Same for Reeza Hendricks, matchups are not in his favour. MICT के सामने 2 मैच में सिर्फ 2 रन, बट वापस एट वॉन्डरर्स इनका रिकॉर्ड काफी अच्छा रहा है। So 2 tricky picks to start off with, and जब हम टीम बनाएंगे वहां पे ये बात वापस डिस्कस करेंगे कैसे इन्हें ऑप्टिमाइज किया जा सकता है। Moeen Ali floating batter plus off spinner, अब ये ऑर्डर में कहीं भी आ सकते हैं। If required can come lower, if required he can come in even at number 3। अब depends on if he is the 6th और 7th bowler of this team या if he is the 5th bowler of this team, क्योंकि अगर 5th बॉलर है तो ओवर्स बढ़ जाएंगे इनके एंड इनकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी, बट पिच में भी इनकी हिसाब की ना हो यहाँ पे। And at Wanderers 2 matches में 26 runs and 1 wicket, so nothing much to talk home about. Louis du Plooy बहुत ही अच्छे रहे ये in the last year, and I think अगर एक बैटर है जिनके लिए काफी चीजें फेवर में चल रही हैं वो है ये Louis du Plooy. As versus MICT भी इनका रिकॉर्ड अच्छा है, and at Wanderers 4 matches 167 runs at a strike rate of 157, so incredible numbers there. And सामने राशिद भी नहीं है तो मिडिल ओवर्स में कोई क्वालिटी स्पिनर नहीं होगा इन्हें परेशान करने के लिए। हमने देखा Thomas Kabir struggle quite a bit and Liam Livingstone भी एक पार्ट टाइम स्पिनर है। So keep in mind that एक quality pick Louis du Plooy. Donovan Ferreira obviously seen very little of him versus MICT, 2 matches में सिर्फ 26 रन एंड 1 विकेट ले चुके हैं उनके सामने, वाइल एट वॉन्डरर्स 6 मैचेस में सिर्फ 40 run and 2 wicket. So nothing much again to talk home about. पहले बैटिंग में आप जीएल में ऑफ कोर्स इनको ट्राई कर सकते हो। David Wiese lower order batter at Wanderers 12 matches 114 run 4 wickets, काफी खराब रिकॉर्ड इनका, क्योंकि यहाँ की जो पिच है मे बी इन्हें ना सूट करे। इन्हें पसंद है चेंज अप्स यूज करना एंड ज्यादातर बार जब स्पेशली अच्छी बैटिंग पिच यहाँ पे हमें देखने को मिलती है तो ज्यादा इन्हें असिस्टेंस नहीं मिलती, no with the bat and no with the ball. Romario Shepherd 6 matches 62 run and 5 wickets and versus MICT 2 matches 1 wicket and 20 run. तो एक ठीक ठाक रिकॉर्ड यहाँ पे, बट मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये इस टीम के थर्ड या फोर्थ बॉलर रहेंगे, तो full quota and 15-20 run, I am expecting at least 1 wicket and 20 odd run. उससे आपका काम फैंटेसी वैल्यू के हिसाब से बन जाना चाहिए। एंड इन्हें जो स्टीप बाउंस मिलती है यहाँ पे मे बी थोड़ी सी वेरिएबल बाउंस भी इन्हें मिल जाए। So good fantasy value for this game. Gerald Coetzee wicket machine है ऑन हिज डे एंड काफी अच्छे फॉर्म में रहे हैं of late. 2 matches 5 wickets versus MICT and 6 matches 10 wickets. तो ये 1.5 विकेट के ऊपर का एवरेज है इनका at venue and versus opponent. So of course आप इन्हें लेकर जाओगे।
Nandre Burger at Wanderers 5 matches 4 wickets. अब इनके साथ क्या इशू हो जाती है कि अप फ्रंट अगर इन्हें मूवमेंट ना मिले तो फिर ऐसा भी हो सकता है कि इनका पूरा कोटा ना कंप्लीट किया जाए, एज ज्यादा इन्हें टेस्ट स्पेशलिस्ट अभी के लिए देखा जा रहा है, test over test specialist and ODI 10 over format bowler. So will be interesting to see based on the conditions इन पे कॉल लिया जाएगा। अभी के लिए जैसे कंडीशंस है मे बी इन्हें ना पिक किया जाए। लिजार्ड विलियम्स, अब एक कंसिडरेशन होगा इनके लिए कि अगर ये पहले बॉलिंग करते हैं तो फिर थोड़े ज्यादा डेंजरस हो जाएंगे, एज फिर इन द डेथ इनका रोल बनेगा अलोंग विद जेराल्ड कोएट्जिया, तो वो हिसाब से आप इन, इन्हें इन माइंड रखिए। बट क्योंकि इतने सारे पेस ऑप्शंस है इस टीम में, थोड़ा सा ट्रिकी हो जाता है। लास्ट ईयर भी हमने देखा कई बार इन्होंने अपने ओवर्स कंप्लीट नहीं किए थे। एरन फंगीसो ये भी खेल सकते हैं इन दैट स्लॉट अगर इन्हें एक एक्स्ट्रा स्पिनर चाहिए। वर्सेस MICT 3 मैच में सिर्फ 2 wickets and at Wanderers 41 matches 43 wickets. अब ये ऐसे टाइप के बॉलर है कि थोड़े से डिफेंसिवली डालते हैं, रन बचाने के लिए जाते हैं, तो वो हिसाब से maybe a good GL option, specially जब सेकंड बॉलिंग हो, else I think base team में तो जगह इन्हें नहीं मिलेगी। Imran Tahir right arm leg break bowler, I think quality bowler and काफी एग्रेसिव स्टाइल ऑफ 11 मैचेस में 12 विकेट्स एट वॉन्डरर्स। वापस इन्हें स्पिन कितना मिलेगा यहाँ पे that will be questionable, but जो बाउंस अनइवननेस, अनइवननेस है यहाँ पे उसका ये फायदा बिल्कुल उठा सकते हैं। तो definitely again a pick to try, but based on the conditions and based on the toss इन पे भी एक कॉल तब लिया जाएगा। तो ये हुई जेएसके की बात। अब चलते हैं MI Cape Town की तरफ and we start with Ryan Rickelton. बहुत ही इंप्रेसिव पारी खेली इन्होंने in the last game and domestic player of the season भी रहे, अ, अ, जैसे मैंने लास्ट टाइम कहा था। वर्सेस जेएसके एक मैच में 21 runs and at Wanderers 13 matches 246 runs 22 का average. So nothing to talk home about, but इतना खराब रिकॉर्ड भी नहीं है, बिल्कुल आप इन्हें ट्राई कर सकते हो in the team. Rassie van der Dussen top order batter, अभी के लिए फॉर्म इनके साथ नहीं है, बट ऐसे टाइप के प्लेयर है कि जब चलेंगे एंड क्योंकि अब ये ओपनिंग कर रहे हैं तो थोड़े ज्यादा डेंजरस हो जाते हैं। वापस बेस्ड ऑन फॉर्म आप इन पे रिस्क ले सकते हो, but versus JSK 2 matches 34 run, very average record, but at Wanderers काफी अच्छे नंबर्स हैं इनके, 32 मैचेस 925 रन, 36 की एवरेज एंड 140 की strike rate. Dewald Brevis obviously upcoming player, but हमने देखा इनके साथ कि ये स्टार्टिंग से ही हर बॉल शॉट मारने जाते हैं एंड जो सामने की बॉलिंग है 4 से 5 क्वालिटी ऑप्शंस है उनके पास। सो अनलेस इनका दिन हो एंड ये चल जाए तो अलग बात है, बट एल्स क्योंकि इतना हाई रिस्क लेते हैं maybe risky to pick in your small leagues team. And एक मैच में 4 रन वर्सेस जेएसके एंड एक विकेट, तब उन्होंने बॉलिंग भी की थी। And at Wanderers 1 match 27 run and 1 wicket. तो अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा सा स्पिन है ट्रैक में इनको बॉलिंग मिल जाए तो अलग बात है। कौन है एसटी यूजन, ऑब्वियसली एक रूकी टैलेंट है ये, लास्ट गेम में इन्हें देखा था, ज्यादा इन्हें नहीं देखा हुआ मैंने खेलते हुए, बट कुछ रॉ हिटिंग पावर दिखी हमें वहां पे एंड जीएल्स में आप इन्हें मे बी कुछ टीम्स में रोटेट कर सकते हो। Liam Livingstone middle order batting allrounder, last game में थॉमस कबीर के ओवर्स अच्छे नहीं गए एंड 2 ओवर्स लियम लिविंगस्टन ने वहां पे डाले टू कवर अप।
At Wanderers 1 match 21 run and एक प्रॉपर पेस हिटर है, यहाँ पे कंडीशंस इन्हें सूट करने चाहिए, तो डेफिनेटली आप इन्हें पिक कर सकते हो। Sam Curran of course form इनके साथ नहीं है, मे बी ये पिच से इन्हें कुछ खास ना मिले। वर्सेस जेएसके में 2 मैचेस में 17 रन एंड सिर्फ 2 wickets, and at Wanderers 1 match 2 wickets and 2 run. So पहले बॉलिंग में ज्यादा कंसिडर कर सकते हो, एल्स फॉर्म इनके साथ नहीं रहा है, बट लास्ट गेम में फिर भी थोड़ा इन्होंने ठीक ठाक बॉलिंग किया इन कंपैरिजन टू जैसा उनका सीरीज रहा था versus the West Indies. George Linde मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि वापस आएंगे इन दिस गेम, क्योंकि even if not with the ball with the bat इनका इंपैक्ट काफी बड़ा हो सकता है down the order. Versus JSK 2 match में 3 wickets and 4 run, and at Wanderers 10 matches 12 wickets and 111 run. So of course मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये वापस आएंगे इन दिस गेम, क्योंकि थॉमस कबीर का जो एक ओवर गया था कुछ खास नहीं था। कायरन पोलार्ड एंड यहाँ आप देख सकते हो first inning second innings pitch सब इनके हिसाब की। At Wanderers 7 matches 158 run and the stand out point 6 wickets ले चुके हैं at Wanderers, but I don't think bowling करेंगे ऑब्वियसली। वर्सेस जेएसके नहीं खेले एज इनका पहला सीजन है यहाँ पे। Like we know can be restricted with the ball at his body and हमने देखा है कि जेराल्ड कोएट्जिया बिल्कुल वैसी बॉलिंग कर सकते हैं, तो जीएल्स में आप बिल्कुल इन्हें ट्राई कर सकते हो। ब्यूरन हेंड्रिक्स अब इस तरीके के पिच पे इन्हें कितनी हेल्प मिलेगी, that will be the key question. While at Wanderers in 10 matches 13 wickets ले चुके हैं। Reeza Hendricks and Faf du Plessis will pose a challenge up top. मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा कि दोनों में से कोई भी आके जल्दी अपना विकेट फेंक दे, बट अगर फेंकेंगे तो फिर ये बेनिफिशियरी रहेंगे। एज हमने देखा 5 लास्ट मैच में जो 5 ओवर हुए थे, फर्स्ट 5 ओवर्स, उसमें से 3 ओवर्स इनके ही थे। सो डेफिनेटली वर्थ कंसिडरिंग अगर अप फ्रंट कोई भी हेल्प हो in the track. Kagiso Rabada all phase bowler and matchups इनके काफी पॉजिटिव। वर्सेस जेएसके 2 मैचेस में 2 wickets and at Wanderers 18 matches 19 wickets. So not a record जिससे आपको लगे कि अच्छा इनको बिल्कुल लेना ही है, बट मेरे हिसाब से क्योंकि Matchups इतने खास है, मुझे तो लग रहा है इस गेम में may be captaincy vice captaincy choice भी बन सकते हैं ये। Nuwan Thushara I am not sure कि अवेलेबल है कि नहीं, क्योंकि इन्हें अनाउंस किया गया बट फिर मैंने कल पढ़ा कि कोई प्रैक्टिस मैच खेल रहे थे श्रीलंका में, so I don't think this guy is available, but first bowling में definitely worth considering if he is there. Ollie Stone right arm opening and middle overs bowler, हमने देखा लास्ट गेम में आके पहले ही स्टार्टिंग में एक विकेट ले लिया, बट फिर बहुत सारे रन खाए ऑफ क्लासन। वापस जो वेरिएबल बाउंस है एट अ गुड लेंथ, इनका उसका फायदा इस टाइप के बॉलर बिल्कुल उठा सकते हैं, बट वापस I don't know कि इनका कोटा कितना रहेगा and which number on the bowling lineup will he be at. GLs में इन्हें आप रोटेट कर सकते हो बिकॉज लुइस डुप्लॉय इनके लिए काफी बड़ा चैलेंज लेकर आएंगे in the middle overs. Duan Jansen unlikely to play, Roelofsen unlikely to play. Matchups for this game, Faf versus Rabada 34 of 34 and 4 bar out कर चुके हैं, स्ट्राइक रेट सिर्फ 100 का। Brevis versus Coetzee 28 of 20, एक बैटल ऑफ फायर है ये बिकॉज 2 विकेट्स भी आपको दिख रहे हैं वहां पे।
Livingstone versus Wiese 12 of 17 and 2 wickets, काफी यहाँ पे लिविंगस्टन का। And Rassie van der Dussen versus Aaron Phangiso, a matchup to watch out for, 16 of 20 इन एक बार आउट कर चुके हैं already. So definitely some very interesting matchups there. And जब आप जीएल टीम्स बना रहे हो ये Matchups के हेल्प से आप अपने ड्रॉप्स और पिक्स बिल्कुल कर सकते हो। अब चलते हैं हमारी आज की fantasy team. So we start with the keeping section. Ryan Rickelton pretty much obvious choice यहाँ से। अ, जैसे मैंने कहा कॉर्नर एस्टरह्यूजन को जीएल में रोटेट कर सकते हो। In the batting section Faf du Plessis and Rassie van der Dussen, इन दोनों के साथ जाऊंगा मैं, क्योंकि जिस तरीके का अप्रोच है इन द स्टार्ट इनका फैंटेसी वैल्यू आपको डेफिनेटली देकर जा सकते हैं। In the allrounders Liam Livingstone, Sam Curran, I think top picks यहाँ से इस सेक्शन में, एंड रोमारियो शेफर्ड स्पेशली जब पहले बॉलिंग करते हैं। And finally from the bowling section Kagiso Rabada and Gerald Coetzee, ये होंगे मेरे टॉप 2 पिक्स। तो ये हुई मेरी टीम ऑफ 8 टिल नाउ। अब यहाँ पे आपको 3 स्लॉट्स और भरने हैं, आप कैसे भरोगे एंड कौन से सिचुएशंस में किस प्लेयर्स को लोगे, ये बात हम अब डिस्कस करेंगे। लिजार्ड विलियम्स अगर पहले बॉलिंग करते हैं and if he is the fourth और फिफ्थ ऑप्शन then ये टीम में रह सकते हैं, वाइल अगर जेएसके सेकंड बॉलिंग करे तो Imran will fit into that slot. Ollie Stone, a good choice if bowling second MICT, while if bowling first, Beuran Hendricks is a good choice. वहाँ पे अभी के लिए मैं यहाँ 2 प्लेस होल्डर पिक्स लेके जा रहा हूँ। अगर टॉस बदलता है तो आप वो दोनों प्लेयर्स डेफिनेटली बदल सकते हो। And from the allrounder section यहाँ पे मुझे लग रहा है कि if Moeen Ali is the fifth और सिक्स्थ बॉलर एंड क्योंकि ये नंबर 3 पे बैटिंग करेंगे, वापस 20 रन एंड 1 विकेट से आपकी फैंटेसी वैल्यू डेफिनेटली निकल सकती है। थोड़ा और आपको सेफर जाना है तो आप रीजा हेंड्रिक्स के साथ भी जा सकते हो, एज इन कंडीशंस के साथ ज्यादा एक्लिमेटाइज्ड हैं। But I am going with Moeen Ali based on the fantasy value potential. I know कि पिच इनके हिसाब की नहीं है, बट यहाँ पे अगर आपको एक एक्स्ट्रा पेसर के साथ जाना है वो भी कर सकते हो in the form of Nandre Burger, और if you want to go with Ollie Stone even in bowling first. तो ये हुई हमारी base team. Captain vice captain की बात की जाए तो obviously Sam Curran when he is bowling first will still be a good choice, as with the bat भी इनसे आप कंट्रीब्यूशन एक्सपेक्ट कर सकते हो in this league. Vice captain Romario Shepherd and Kagiso Rabada look like the good choices right now. Gerald Coetzee obviously एक ऑल टाइम चॉइस है, क्योंकि जिस तरीके की विकेट टेकिंग फॉर्म में है, ऑफ कोर्स ऐसा दिन आ सकता है जहाँ इन्हें विकेट्स ना मिले एंड वो दिन आपकी टीम वहां पे हर्ट हो सकती है। बट अभी के लिए I am going with Sam Curran and Kagiso Rabada. We can change this post the toss if required. अब चलते हैं हमारी आज के Grand League Option. Low select dark horse picks for this game, Romario Shepherd while bowling first and Louis du Plooy while batting first. आपको ऑलरेडी पता है, आप नंबर्स देख चुके हो, so you know why I'm talking about this. High select drop risk bomb, Faf du Plessis, Rassie van der Dussen and Nandre Burger.
will be those choices. Grand League captaincy, vice captaincy options, Liam Livingstone while batting first, batting second, Romario Shepherd, which also means bowling first, <laughs> and in both scenarios, Sam Curran, Faf, Rabada and Coetzee will be the top choices. तो ये रहा हमारा आज का fantasy preview. Thank you so much for tuning in. I hope आप सबको ये कंटेंट पसंद आया हो। Remember to join us on Telegram and just for fun, don't forget to predict in the comments आपको क्या लगता है आज कितने रन मारेंगे रैसी वैन डर डसन। जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए। Thank you so much for tuning in and thank you so much for.